तो गाइज कुछ ऐसा दिखता है हमारे होस्टल के टेरेस से नीचे की और आप देख सकते हो पूरा ऐसा है थामिल और सामने होटेल्स होगे रहे हैं यहां पर बैटके आप साम में साम इंजोई कर सकते हो तिस टेरेस अब इस विए बारा बच चुके हैं और मैं होस्टल से न है और अब काफी गर्मी लग रही है रात में ठेंड लगने है कंबına लप देख सकते हैँवार के पर यहां पर शलता हैं अ वहां मेसे बॉट सारे जाओ यह अंग आप इस आप सामने देख पारे जीं में आप महां इस तो सामने देख पाहां है तो अब का की सचते मेन ख़ं पांगा कर इ reconciliation मैं मेल सजय बहुत घुब बाकी स मृण और दिखता है आम्यूशतिय मलं नहीं तो इसके पांच रुपे हैं इसके चाहिए यहां पर पूरा ट्रेकिंग को आज इतना भी सामान वगरा होता है स्लिपिंग बैक से लेकर के अबरीफिंग बैक बैक सब कुछ सब मिलता है और ग्लासिस वगरा भी है इसके पांच प्रेकिंग के समान के लिए अगर आप आते हैं इंडिया से लिए और यहां पर जगा जगा पूई यह दुकाने मिल जाएंगे मनी एक संज करने के लिए और जो रियल रेट है उससे थोड़ा सा कम मिलता है एक दू रुपए क्या सबस नेपाली रुपए का सबस तो ठीठा क्रेट मिल जाते हैं कमिशन वगर भी नहीं लेते जादा तो अगर आप यूसडी वगरा से आते हैं तो यहां पर चैंज करवा सकते हैं हमें बहुत सारे इस्टोर मिल दाएंगे सामने है एक एटूजर मनी एक्स्टेंज प्राइबिट लिमिटेश तो ऐसे एक हाफिसारे इस्टोर्स हैं तो इस फामिली हमें पहुंच चुके हैं दरवार स्कॉयर यहां से आप देख सकते हो दिख रहा हो आपको और यह दरवा पहुत चुके हैं दरवार स्कॉयर वहां पर इंट्रेंस फी लगता है सार कंट्री गले 150 रुपीज और अधर कंट्री के लिए 1000 नेपाली रुपीज आइधिंक नेपाली के लिए वो फ्री है तो कुछ ऐसा दिखता है अगर आप दरवार स्कॉयर आते हैं तो बहुत ही आप देख सकते हों कि सारी लकडियों के बने हुई है और उपर जो चत्वगरा बना हुआ है वो भी लकडियों का है और काफी यूनीक है है सामने जो यह कब मंदिर देख पा रहे हैं उस मंदिर पे भी रजमान है हमारे काल भेरब जी और इस प्रतिमा को एक ही पत्थरच बनाया गया है तो इसके लिए एक यूनीक बात जाती है म्यूजेम एंटर होने के लिए हमें लेनी पड़ती है एंट्री टिकट जो की होती है 300 नेपाली रुपीज जिसका बाहर में प्राइस बताया गया था 150 रुपीज यहां बताया गया 300 रुपीज तो आप अगर इस वीडियो को देखकर वहां जा रहे हैं मेरा सेशन यही रहेगा कि आप बाहर से टिकट लेके आए जो की आपको 150 रुपीज नेपाली रुपीज में मिल जाएगा मैं यहां पर हमें देखने को मिलेगा बहुत सारी इंसेंट बिल्डिंग तो गाइज कुछ ऐसा दिखता है दरवार स्कुएर अंदर से और इसी के लिए हमने 300 नेपाली रुपीज पे किया है वैसे होते तो 150 ही हैं लेकिन पताएं उन्होंने 300 क्यों से लिया और यह आप द सब्सक्राइब देखने हैं आप जो सब्सक्राइब आप एक्षिली में है टेरा कोटे आर काफ सिवा टेंपल तो वहीं के गुछ टुकडिया है और यह देखो सबसाव सिवा टेंपल के ही मूर्तियां वगए यहां पर अख्योए हुई है और काफी जादा यह पुराना है तो बस ऐसा ही कुछ आपको मिलता है देखने के लिए और आगे आप देख सकते हो यार कितने सुमसलर मतलब आर्ट जो बनाए गए है इसके उपर पूरा लकड़ी पर बनाए गया है यह लेट किंग में अंदर भी कम सा लेंड डोवर जीव डिस्टोवाइड बाउम अटेक इ तो यह किंग की लेंड रोवर है आप देख सकते कितने पुराणी है और बस अभी चलती तो नहीं होगी यह लेकिन तब फिर वेश्टोवाइड रखा गया है काफ़ पुराणी गाईज है यह कोई टेंपल का विंडो का डिजाइन बगड़ा है इसमें भी देखों कितने ग सब और यहां पर एक छोटा सब पॉंड है एंड पॉंड के वारे मैं इसिंग वहां लिखा हुआ है तो यहां से भी आप देख सकते हैं बिल्दिंस कितने खुबसरत है यहां पर और अभी सारी जो है ना बिल्दिंस बहुत सारी वह अंडर कर स्ट्रक्शन है और चैनीज ग अगर आप कभी आते हैं तो देख लीजिएगा कुछ पराणी फोटोस बगरा हैं दर बार स्क्वेर की और भी सारी चीज़े के तो बस फोल्डोस की क्लेक्शन है और पिस नहीं गैलरी में तो वही होता है तो यह है म्यूजियम के इंट्रेंस यहां भी फोटोग्राफिय ल और जल्दी सारा रिष्टूर हो जाएगा फिर इसके बाद आप लोग आपके देख सकते अंदर यह सारी जो बिल्दिंग्स है इसमें सिमेंट हो रहा है यूजनी किया गया था और बहुत ज़्यादा पुरानी है तो भार खराब हो गई है तो अभी इसका रिष्टूर से क गुम के आया हूं और अंदर गद्धी बैठकों के राशब है मिजियम है यह सब जो मैं अभी देखा अंदर जाके और ताफ यह चल गया यार यह यह पूरा दर्वार स्कुरेट अभी रिनोगे सेना काम चल रहा है कि ग्राउंड है जहां बहुत सारे इवेंट होते थे और अभी भी बहुत सारे खेल की इवेंट जो होते हैं तो ताफिस बड़ा प्लेस है यह मैंने मैप में देखा था तो अभी जुस्त मैंने गूगल में देखा जा रहा था तो सोचा मैं आपको बिखा दूँ मार्केट उसरब लगा हुआ है और अभी हम बस में सफर कर रहे हैं पस्पतिनाथ के लिए तो गाइज यह है मितरपार बस स्टॉप और यहीं भी बस वाली भाई ने में छोड़ा है करीब 30 रुपे मुसे लिए तरवार स्कॉयर के आगे से एक बस स्टॉप था वहां से यह हाने के लिए तो गाइस यह मैंन गेट उन्दर दाने के लिए पस्पतिनाथ और अधर से थिंक पैदल वाला रास्था है कि मैं पैदल वारे रास्ते जांगा तो गैस यह रास्ता दर गाने के लिए प्रस्वतिनाथ अंदिर और मैं पर लोकर्स वोगर के चुगदा भी अवलेबल है वो भी फ्री में तो मैं पहले यहां सामान रखता हूं और नमर जाएंगा तो गाइस जुद्धे रखने के बाद यह टोकन मिला है और ऐसा कुछ रास और आप देख सकते हो पूरा पूरा पूजा का महौल यहां बना हुआ है तो वाइस हमारे सामने स्री पसुपतिनाथ मंदिर और की है पूरा कंपाउंड यहां का एक एंट्रेंस गेट यहां से भी है अच्छा मेरा बैक यहां है यहां के पीछे एक आरी है घाट है यहां पर काइंड आफ हवन वगेरा हो रहा है और बौट सरे लोग हवन दिला रहे हैं तो यह पूरा कंपाउंड अंदर बहुत अच्छा है लेकिन अंदर कैमरा वगेरा आलाउट नहीं है तो को शुटने कर पाया है यहां पर कि बहुत सारा टाइम आप स्पैंड कर सकते हैं एक चालो हो जादे एक होल है और उसमें लोग जाते हैं ऐसे हाथ मुझा आते हैं बोलते हैं इसा वह बागई है जमाते हैं जाके अंदर वह बता रहे थे अभी कि अजस्ट तो बी मैं उपर ही जा रहा हूँ और काफी जादा सीडिया है यह जो रास्ता है यह पर एक्जिट की हो तो यहां पर आप एक्जिट देख सकते हैं तो इधर से अभी हम बाहर जा रहे हैं और उसके बाद जो भी होता है को यह प्लान करते हैं कुछ आजसाम का यहां रुकना है या फिर यहां से निकलना है अभी तब भी मैंने कोई ऐसा होस्ट अगरा बुक नहीं किया है तो एक लोग मिले हुए थे यहीं पर उन्होंने अपने घर पे इन्वाइट किया हुआ है उन्होंने बोले को जर्वेट कर अगर वो आते हैं तो ठीक है नहीं तो फिर मैं बस कुलड़के आगे निकल जाओंगा